नमस्कार दोस्तों मैं एडुकेट जैर प्रकास राजवर आप सुभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज जो भी मेरा वीडियो देख रहा है जो भी वेक्ति देख रहा है उससे मेरी गुजारिस है कि आप एक बार अपने बच्चों की तरब दिखिए और सूचिए कि कितन मुष्खिल के साथ आप अपने बच्चों का पेट पाल रहा है उनको सिक्षा के लिए उनको जो भी उनको सिक्षा के लिए खर्च है वह आप उनको दे रहा है कापी किताब से लेकर फीज से लेकर हर चीज दे रहा है और सोचिए जब आपका बच्चा बड़ा होगा तो व परसेन लोग पंचान में परसेन लोग हमारे समाज में भूमहीन है गरीब है पहुत ही गरीब है उनके पास ये टाकत नहीं है कि अपने बच्चों को पढ़ा सके जायो कुछ कर ले फिर भी हमारा समाज सतर साल से केवल राजनीती कर रहा और राजनेताओं के पिछे भाग रहा है ये सचाई है अभी भी हमारा पेट नहीं भरा है क्या 70 साल से हम लोग नेताओं के पिछे भाग रहा है और वो अपना पेट जिला रहा है समाज हमारा जहां जा रहा है कोई पुछने वाला नहीं है कोई जानने वाला नहीं है कोई वह नेता आया तो उसके पिछे भाग रहा है कोई वह नेता है उसके पिछे भाग रहे है कोई वह पार्टी है उसके पिछे भाग रहे है भाई साब कोई पार्टी कोई पार्टी जो आप और ने पार्टी के पिछे भाग रहे हो पाल समाज भी अपनी पार्टी बनाया है कोई निसास समाज भी पाटी बने आरच्छन नहीं दिला पाया है आरच्छन जब भी मिलेगा सभी समाजिक संगठन ठान लेंगे तभी आरच्छन समाज को मिल सकता है और हमारे समाज को भी जब सारे भारत के राजनितिक संगठन ठान लेंगे आरच्छन मिल सकता है लेकिन दिक्कत यही होती है कि हमारे समाज में कुछ चापलूस टाइप के लोग है जो केवल जलन वस जब कोई अच्छी मुहिम सुरू होती है जब कोई अच्छा मुहिम सुरू किया जाता है तो चापलूस लोग जलन के मारे उसको गिराने के लिए उस सी एक सूची था उसमें हम लोग थे और गलत तरीके से निकाला गया तो दिक्कत क्या है भाई हम लोग को मिला हुआ चीज तो हम लोग मांग रहे हैं नया चीज में साथ समाज की तरह प्रजापती समाज की तरह आन्या जो है समाज की तरह हम लोग कोई नया आरचन तो मांग नहीं रहे जो हमको मिला हुआ तो वही आरच्छर मांग रहे है तो इसमें दिक्कत क्या है लेकिन हमारे समाज में दिक्कत यह है कि लोग खंडों में बटे हुए है कोई कहता है हुआ बिधाय कोई कहता है हुआ मंत्री अरे भाई साब अभी भी आपका राजनीती से पेट नह रहते जो उनको लगता है जो भक्ती करते हैं चापलूसी करते हैं जो गुलामी करते हैं ऐसे गुलाम लोग ऐसे भक्त लोग से मुझे सकत न परता है जो अपने समाज की भक्ती नहीं करते हैं बलकि किसी वक्ती विशेश की भक्ती करते हैं और यही हमारे समाज का जो है तकद जारा सभी संग्टरों दवारा उसमें ज्यादा से ज्यादा भाग ले ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरूप करें ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसमें शामिल करें दोस्तों और समाज को आरच्छन यह दुबारा चांस नहीं मिलेगा जब किसी एक पार्टी का केंद्र में नहीं लेकिन एक मात्र ही है बीजे पी सरकार जिसका दूनों जगहाँ शाषन है और हम लोग अपनी मांग रख सकते हैं दोस्तों दोस्तों राजनीती को एक तरफ रख कर अपने यहीं कहीं मांग कर यह अभी नहीं तो कभी भी नहीं आर अच्छन चाहिए तो चाहिए क्योंकि हम लोगों को मिला हुआ है दोस्तों इसी मांग के साथ मैं चाहूंगा कि चापली सी छोड़कर एक जलन छोड़कर एक दुसरे का जलन छोड़कर इस मुहिम में भाग लिया जाए और इस मुहिम को सफल किया जाए